सभी शिक्षक साथियों और विद्यार्थियों को प्राध्यापक शांतिलाल बिश्नोई का नमस्कार। साथियों, प्रिय विद्यार्थियों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा-12 की जो हिंदी साहित्य की पाठ्य पुस्तक अंतरा है उसका अध्याय तुलसीदास। तुलसीदास अध्याय के अंतर्गत हम दोहा और चौपाई शीर्षक के अंतर्गत भरत राम का प्रेम पहले पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे कवितावली के पद, और कवितावली के पदों में आज हम पहला पद है वो यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं। तो इस आज की क्लास को शुरू करूँ इससे पहले मेरा निवेदन रहेगा कि सभी शिक्षक साथी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने विद्यार्थियों को भेजें और विद्यार्थीगण हैं वो भी आगे अपने साथियों को भेजें। तो साथियों, आज का पहला पद है जिसके अंदर बात कुछ इस प्रकार है कि यह भक्त कवि तुलसीदास द्वारा रचित है, गीतावली से यह लिया गया है और राम के वनवास जाने के बाद जो कौशल्या की क्या स्थिति हो रही है उसका चित्रण इन पंक्तियों में किया गया है। तो सबसे पहले हम करते हैं इस पद का वाचन। तो वाचन कुछ इस प्रकार है कि जननी निरकती बान धनुइया, बार बार उर नैननी लावती, प्रभु जू की ललित पन्हैया। पन्हैया का अर्थ है जूती। कभू प्रथम ज्यों जाई जगावती, कही प्रिय वचन सवारे। सुबह के समय उठू तात, तात का अर्थ यहाँ पे पुत्र है। बलि मातु वदन पर, वदन का अर्थ है मुख है, चेहरा है। बलि का अर्थ है बलियारी जा रही है। माँ का, मातु का अर्थ है माँ। अनुज सखा सब द्वारे, अनुज का अर्थ है तुम्हारे साथी, छोटे भाई है, वो द्वार पर खड़े तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। कबू कहती यों बड़ी बार भई जाऊ भूप राज, भूप का अर्थ राजा, बड़ी बार भई जाऊ भूप पह भैया, बंधु बोली जइय जो भावे गई निछावर मैया। कबू समझी वन गमन राम को, रही चकी चित्र लिखी सी, तुलसीदास वह समय कहें ते, लागती प्रीति सिखी सी। तो यहाँ पर एक एक शब्द का यदि हम पहले शब्दार्थ देखें तो शब्दार्थ कुछ इस प्रकार है कि सबसे पहले यहाँ पर बात आती है जननी का अर्थ माँ है, निरक्ति का अर्थ देखती है, बान और धनुइया को देखती है, बार बार उर का अर्थ अपने कलेजे से लगाती है, आंखों से लगाती है। भगवान श्री राम के लिए प्रभु जो शब्द आया है, ललित का अर्थ सुंदर है, पनैया का अर्थ जूतियां हैं, और कबू कबू का अर्थ है कभी। जिस प्रकार पहले जाकर राम को जगाती थी वैसे ही प्यारे वचन बोलकर वह उनको सुबह सुबह जगाती है। कभी कहती है कि हे पुत्र उठो, मैं तुम्हारे मुख पर बलियारी हो रही हूँ।
और तुम्हारे सखा द्वार पर इंतजार कर रहे हैं, अनुज का अर्थ। और कभी कहती है कि तुम भाई जो है वो सभी भाइयों को साथ लेकर राजा के पास जाओ और उन भाइयों को साथ लेकर जो अच्छा लगे वो खाने में जो अच्छा लगे वो खाओ। इस प्रकार मैया है उन पर न्योछावर हो रही है। और जब उसको बात पता चलती है कि राम तो वन चले गए हैं, यहाँ पे है नहीं, इस बात का एहसास होता है तो चित्र लिखी सी, मतलब वह चकित होकर चित्र के समान स्थिर हो जाती है, जड़वत हो जाती है। तुलसीदास कहते हैं कि वह समय ऐसा है कि कौशल्या है उसकी दशा है वो एक मोरनी के समान हो जाती है। जिस प्रकार नाचता हुआ मोर है वह अपने पंखों को देखकर बहुत खुश होता है, नाचता है, लेकिन जैसा ही उसका ध्यान अपने पैरों की ओर जाता है तो उसे बहुत अधिक दुख होता है। तो राम के बारे में, राम के सानिध्य का जो स्वप्न देख रही थी उसको देखकर तो कौशल्या बहुत खुश थी, लेकिन जैसे ही उसको पता लगा कि राम तो वनवास चले गए हैं तो वह बहुत उदास हो जाती है। तो इसको हम अनुवाद के तौर पर ऐसे पढ़ेंगे। पहली पंक्ति इस प्रकार है कि माता कौशल्या राम की बचपन की चीजें, माता कौशल्या राम की बचपन की चीजें धनुष, बाण और जूतियों को देखकर दुखी होती है, जूतियों को देखकर दुखी होती है और उन्हें, उन प्यारी चीजों को वह बार बार अपने गले से लगाती है, अपनी आंखों से लगाती है और फूट फूट कर रोती है। बाण, धनुष, जूतियां, इनको वह अपने कलेजे से लगाती है, आंखों से लगाती है और बार बार इनको अपने गले से लगाकर, कलेजे से लगाकर, आंखों से लगाकर फूट फूट कर रोती है। और कभी वह माता कौशल्या मन ही मन श्री राम के बचपन की छवि को देखती है, यानी ये एक स्वप्न है, सानिध्य है, वह स्वप्न का आनंद ले रही है और उस छवि को देखती है और कहती है, क्या कहती है कि हे पुत्र उठो, हे पुत्र उठो, तुम्हारे सुंदर मुख को देखने के लिए बाहर तुम्हारे भाई और मित्र द्वार पर खड़े हैं। उठू बाल बलि मातु वदन पर, मैं माँ तुम्हारे चेहरे पर न्योछावर होती जा रही हूँ और तुम्हारे इस सुंदर चेहरे को देखने के लिए तुम्हारे छोटे भाई और मित्र है वो बाहर खड़े तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। कभी माता कहती है, कबू कहती हूँ बड़ी भार भई जाऊ भूप पह भैया। और कभी वह माता कहती है कि उठो पुत्र, अपने पिता के पास जाकर अपने मित्रों को लेकर जाओ, अपने पिता के पास जाओ और अपने मित्रों को लेकर जाओ। और बंधु बोली, यानी बंधुओं को लेकर जाओ और क्या करो, तुमको जो अच्छा लगे वह भोजन करो, ग्रहण करो। बंधु बोली जई जो भावे गई निछावर मैया। इस प्रकार माँ कौशल्या अपने राम की उस सुंदर छवि और सानिध्य कल्पना पर न्योछावर होती जा रही है। यानी कौशल्या को यही लग रहा है कि राम घर में ही है, जबकि राम वनवास में है। लेकिन जैसे ही उनका ये सानिध्य का सपना टूटता है, ये कल्पना टूटती है और उन्हें एहसास होता है और वन गमन की बात याद आती है कि कभू समुझी वन गमन राम को रही चकी चित्र लिखी सी। लेकिन जैसे ही उसे वन गमन की बात याद आती है कि राम तो यहाँ है ही नहीं, वो तो वनवास चले गए, तो वो बहुत अधिक दुखी हो जाती है और एक चित्र के समान स्थिर खड़ी रह जाती है, यानी जड़वत उसी जगह खड़ी रह जाती है जिस प्रकार एक दीवार पर टंगा हुआ चित्र है। अंत में तुलसीदास कहते हैं कि माता कौशल्या की स्थिति उस मोर के समान हो जाती है। देखिए, तुलसी वह समय कहें ते लागती प्रीति सिखी सी, सिखी सी का अर्थ यहाँ पे मोर है। तो अंत में तुलसीदास कहते हैं कि माता कौशल्या की स्थिति ठीक उस मोर के समान हो जाती है जो अपने सुंदर पंखों को देखकर नाचता रहता है, लेकिन जब उसकी नज़र स्वयं के पैरों पर पड़ती है तो वह उदास हो जाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि मोर के पंख बहुत अधिक सुंदर होते हैं और उन पंखों को देख देख कर वह मोहित होता है, प्रसन्न होता है और नाचने लगता है। लेकिन नाचते नाचते जैसे ही उसका ध्यान अपने कुरूप पैरों की ओर जाता है तो वह निराश हो जाता है। ठीक उसी प्रकार राम का सानिध्य सुख पाकर कौशल्या बहुत अधिक प्रसन्न थी, लेकिन जैसे ही उसे लगता है कि राम तो यहाँ है नहीं, वनवास गए हैं, तो वह मोर के समान दुखी हो जाती है। तो साथियों, यह था पहला पद। आगे की क्लास में हम पढ़ेंगे दूसरा पद। यदि यहाँ पर आप बात करें विशेष की, तो यहाँ पर एक तरीके से अवधी भाषा का प्रयोग हुआ है और माता कौशल्या का राम के प्रति है वो प्रेम प्रकट हुआ है, वात्सल्य रस है और यहाँ पर वात्सल्य का संयोग और वियोग दोनों रसों का प्रयोग हुआ है, अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है और एक तरीके से गेय और लयात्मकता इस पद के अंदर मौजूद है। और इसमें बात करें तो यह कवित है एक तरीके से और भाषा है इसकी वो अवधी है। तो साथियों, उम्मीद करता हूं कि सभी शिक्षक साथियों को और विद्यार्थियों को ये पद अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। साथ ही साथ चलते चलते आपसे एक निवेदन करूंगा कि आपका साथ इस अपने YouTube परिवार के साथ बना रहे और इसके आप नियमित सदस्य जरूर बने। वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।